आखिर कौन है ये लड़की जो खुद को कलेक्टर बनाय जाने की मांग कर रही है सबकी मांगे पूरी करने का आश्वासन भी दे रही है आखिर क्यों ये प्रशासन पर सवाल खड़े कर रही है कह रही है कि अगर आपसे मांगे पूरी नहीं होती तो हमें मौका दीजिये कलेक्टर बनने का सारी समस्याइं दूर कर देंगे सोशल मीडिया पर ये लड़की अपने इस बेबाक अंदास के लिए काफी चाही हुई है दरसल ये लड़की मध्य प्रदेश के जाबुआ जिले की है जहां पर NSUI के बैनर तले स्कूली और कॉलेज विद्यार्थियों ने जाबुआ कलेक्टरेट पर धरना दिया धरना देने का कारण था बस गिराय में छूट देना और काफी समय से बंद पड़े LLB कॉलेज को शुरू करवाना विरोत के लिए बड़े स्तर पर छात्र छात्राओं का हुजुम उम्रा था लेकिन प्रशासन की ओर से टाल मटोल और आश्वासन मिलने से छात्राएं खफा हो गई वीडियो में नजर आ रही लड़की खुद को कलेक्टर बनाने की मांग करने लगी कहा हम आदिवासी भीक मांगने थोड़े आए हैं अगर समस्या हल नहीं होती तो पच छोड़ दो लेहाजा अपने इस अंदाज के चलते ये लड़की रातों रात अपनी पहचान बना चुकी है और सोशल मीडिया पर भी खुब वाइरल हो रही है फिलहाल प्रदर्शन कारियों ने मुख्यमंत्री शिवरात सिंग चौहान से ग्यापन के माध्यम से मांगों पर गौर करने की मांग की है पंजाब के स्री के लिए जाबुआ से जावेद खान की रिपोर्ट बुद्वार को हुए छात्र संगठन के धरना परदर्शन में जो लड़की वाइरल हो रही है जिसका वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है वह लड़की है अलिराजपूर जिले के खंडाला गाउं की रहने वाली है उसका नाम है निर्मला चौहान निर्मला चौहान बीए अपने वीडियो में ये बताया है कि उसको कुछना गुसा कितना है गुसे में वो कलेक्टर से गुहार लगाती नजर आ रही है कलेक्टर से कह रही है सार आप से अगर नहीं बनता है तो हमें कलेक्टर बना दीजिए आप से अगर कुछ नहीं होता है जनता की समस्यां अगर जो वीडियो है वो जम कर वाइरल हो रहा है लड़की खंडाला की रहने वाली है जो अली राजपुर छेतर में आता है और जो विद्यारतियों का जो गुस्सा है परसासन की जो जनहितेसी योजना है जो कागचों पर दिखती है लेकिन धरातल पर नजर नहीं आती इसी बात क को लेकर जो अपना विरोध परदसन दर्ज किया था उस विरोध परदसन के दौरान काफी हंगामा हुआ और हंगामे के बीच उस लड़की का जो घुस्सा था वो फूट पड़ा और फूटने के बाद ही उसने परसासन और सरकार को खरी-खोटी सुनाई हमसे जुड़े र निवाद